Hello and good evening students, welcome to Exam Insight. My name is Navya. तो आज हम टॉपिक टच करेंगे कौन सा? Folk Dances of India. आपको बता दूं, शाम की जो ये छः बजे वाली क्लास होती है ना, इसमें मैं आपको सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट ही देती हूँ। जैसे कि ये जो फोक डांसेस हैं, इसमें आपसे ना इस टॉपिक से रिलेटेड सिर्फ एक ही चीज़ पूछी जाती है, फोक डांस और उसके स्टेट। थोड़ी सी इधर उधर की इन्फॉर्मेशन भी मैं उसकी दे दूंगी, जो जो मुझे इंपॉर्टेंट लग रही है कि एग्जाम में पूछा जा सकता है। बाकी आपको मैं ये बता दूं कि शाम को छः बजे आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट ही यहाँ पे देखने को मिलेगा और इसके अलावा हम कोई एक्स्ट्रा बातचीत नहीं करेंगे, ठीक है। टेलीग्राम लिंक पे जाके जो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ जाके आप Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे क्विजेस रोज़ के रोज़ हम आपको देते हैं जिसको आपको सॉल्व करना होता है। इससे आपका एग्जाम क्लियर करने में इंटरेस्ट भी बना रहता है और ये क्विजेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और एग्जाम ओरिएंटेड होते हैं। एक और इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूँगी, पाँच अक्टूबर से हमारा बैच स्टार्ट होगा, जिसमें अभी फेस्टिवल ऑफर चल रहा है, that is Ganesh Chaturthi का ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट का ऑफर, जो कि सिर्फ थर्टीथ सितंबर तक ही वैलिड है। तो फटाफट से जाओ, एनरोल कराओ कोर्स में। कोर्स में क्या है, C D S, R R B, C E T, I B P S, S S C का कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है ये, जिसमें आपको फ़ायदे क्या क्या होंगे, offline online lecture, expert faculties, आपको यहाँ पे एक्सपर्ट से पढ़ने का मौका मिलेगा, एग्जाम ओरिएंटेड लेटेस्ट कंटेंट आपको इसमें मिलेगा, ऑफलाइन ऑनलाइन टेस्ट सीरीज मिलेगी, Daily Current Affairs के अपडेट्स भी मिलेंगे, रिक्रूटमेंट अलर्ट्स होंगे, वो आपको Telegram Channel पे भी हमारे मिलते हैं। तो फटाफट से जाके Telegram Channel को भी ज्वाइन करो। साथ ही साथ आपको यहाँ पे रिकॉर्डेड लेक्चर भी मिलते हैं, जिससे आप अपना रिवीजन कर सको फॉर your revision. चलो फटाफट से जाओ, इस ऑफर का फ़ायदा उठाओ, सिर्फ तीस सितंबर तक ही वैलिड है ये। चलो फोक डांसेस पर आते हैं। सबसे पहला क्या है, छऊ। छऊ डांस। आपको बता दूं, छऊ डांस एक क्लासिकल डांस भी है। आठ क्लासिकल डांसेस होते हैं, ठीक है। पहला होता है भरतनाट्यम, और अब आपको बता दूं आठ के बाद ये नौवा जो है ये छऊ, ये चुना गया है क्लासिकल डांस के रूप में। तो ये क्लासिकल डांस भी है, आपका फोक डांस भी है। छऊ का मतलब होता है मास्क। आपको बता दूं ये ninth folk ninth classical dance है। ये कौन कौन सी स्टेट से बिलोंग करता है? झारखंड, वेस्ट बंगाल और ओडिशा। ओडिशा से एक और डांस बिलोंग करता है, that that is Odissi, ठीक है। आपको बता दूं ये जो छऊ डांस है इसको मान्यता प्राप्त हुई थी किसकी तरफ से? Ministry of कल्चर की तरफ से। देखो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, मैंने आपको बताया, मैं इसमें सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें ही आपको बताऊंगी जो आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। देखो छऊ डांस से रिलेटेड क्या पूछा जा सकता है, इसका मतलब होता है मास्क, इसको मान्यता प्राप्त हुई थी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की तरफ से। नाइन्थ क्लासिकल डांस भी है ये, कहाँ कहाँ पे इसको परफॉर्म किया जाता है, झारखंड, वेस्ट बंगाल और ओडिशा। ओडिशा के में ही एक और क्लासिकल डांस भी परफॉर्म किया जाता है, दैट इज ओडिसी। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। भांगड़ा जो कि पंजाब से बिलोंग करता है, आई थिंक ये सबको पता होगा। और जो विमेंस के थ्रू डांस परफॉर्म किया जाता है पंजाब में, उसको गिद्दा बोलते हैं। गिद्दा इस तरीके से परफॉर्म किया जाता है, आप इस पिक्चर में देख सकते हो, जिसमें चारों तरफ लेडीज होती हैं, बीच में एक लेडी जाके डांस करती है। आपने देखा ही होगा टीवी वगैरह में, I am sure. गिद्दा और भांगड़ा ये पंजाब से बिलोंग करते हैं। घूमर यानी कि झूमर, जिसको हम झूमर घूमर दोनों बोलते हैं, ये राजस्थान से बिलोंग करता है। आपने पद्मावत में ये दीपिका पादुकोण का डांस देखा होगा घूमर वाले सॉन्ग पे, तो ये जिस टाइप का डांस परफॉर्मेंस था ना, उसी को घूमर कहते हैं। ठीक है, राजस्थान का एक और डांस परफॉर्मेंस होता है, दैट इज कालबेलिया। कालबेलिया भी राजस्थान से बिलोंग करता है। इसमें जो कॉस्ट्यूम्स होते हैं वो सर्पेंट्स यानी कि स्नेक्स के जैसे होते हैं, सांप के जैसे होते हैं। साथ ही साथ जो इसमें डांस मूवमेंट्स होते हैं वो भी सांप के जैसे ही होते हैं। आपको बता दूं इसका मेन इंस्ट्रूमेंट होता है बीन। ठीक है, चलो बिहू असम से बिलोंग करता है। असम से ही एक आपका क्लासिकल डांस भी है, दैट इज सत्तारिया। ये जो बिहू डांस है ना, ये बिहू डांस जब नई फसल आती है तब इसको सेलिब्रेट करने के लिए बिहू डांस किया जाता है। साथ ही साथ नव वर्ष में भी बिहू डांस परफॉर्म किया जाता है और अभी Guinness book of world record में भी इसने अपना नाम दर्ज कराया है। चलो आगे चलते हैं। गरबा, डांडिया, सिद्धि, धमाल डांस, ये सब गुजरात में होता है। ठीक है, गरबा और डांडिया तो आई थिंक आप सबको ही पता होगा, क्योंकि नवरात्र वगैरह में इसके कुछ फेस्ट भी होते हैं, कुछ फेस्टिवल्स भी होते हैं जिसमें डांडिया और गरबा बहुत ज़्यादा परफॉर्म किया जाता है। नवरात्र के टाइम में इसकी बहुत धूम होती है। और साथ ही साथ में सिद्धि धमाल डांस भी गुजरात से ही बिलोंग करता है। आप यहाँ पे सिद्धि धमाल डांस की पिक्चर देख सकते हैं। बाकी ये डांडिया, ये गरबा आपको पता ही होगा। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। बिहार का है झूमरी, पाइका और झिझिया डांस। आपको बता दूं ये जो पाइका है ना, ये झारखंड का भी है। ठीक है, पाइका जो है वो झारखंड का भी है। साथ ही साथ एक और डांस फॉर्म है इसमें, दैट इज जाट जाटिन, ये भी बिहार का ही डांस फॉर्म है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लो। झूमरी की पिक्चर आप यहाँ देख सकते हो, पाइका की पिक्चर आप ये देख सकते हो, झिझिया डांस ये रहा, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। कालबेलिया मैंने आपको ऑलरेडी बताया, राजस्थान में परफॉर्म किया जाता है। सांप के जैसे ही ये कॉस्ट्यूम्स होते हैं, आप देख सकते हैं, जिसमें डांस मूवमेंट कॉस्ट्यूम दोनों ही सांप के जैसा होता है और मेन इंस्ट्रूमेंट इसका होता है बीन, बीन पे ये परफॉर्म किया जाता है। उसके बाद आता है आंध्र प्रदेश का माथुरी डांस। माथुरी डांस जिसको कोप्पू डांस भी बोलते हैं, आंध्र प्रदेश से ही एक क्लासिकल डांस भी बिलोंग करता है, दैट इज कुचिपुड़ी, ठीक है। कुचिपुड़ी डांस भी आंध्र प्रदेश से ही बिलोंग करता है, ये क्लासिकल डांस है, ठीक है। आप इस तरीके से देख रहे हैं माथुरी इस तरीके से परफॉर्म किया जाता है। चलो आगे चलते हैं। ककसार गौर मादिया छत्तीसगढ़ से बिलोंग करता है। ये दोनों डांस जो हैं गौर मादिया और ककसार, ये छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हैं। और ककसार बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सीजीएल में इस बार पूछा गया था, ठीक है। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से ध्यान में रख लेना। पिक्चर्स आप देख सकते हो ककसार के और गौर माडिया के ये रहे, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। उत्तराखंड से है चोलिया डांस, ठीक है। आप पिक्चर यहाँ पे देख सकते हो, इस तरीके से उत्तराखंड का ये चोलिया डांस परफॉर्म किया जाता है। गोवा से आता है समाई डांस, ठीक है। समाई डांस आप इस देख सकते हो, इस तरह से परफॉर्म किया जाता है। आप इसको याद रखने की एक ट्रिक रख सकते हो कि अगर आपसे पूछा जाए समाई डांस कहाँ से है तो गोवा से, गोवा कौन कहाँ से है तो समाई से। आप इसको याद करने की एक ट्रिक देख सकते हो कि आप ये बोल सकते हो गोवा में बीचेस हैं, बीचेस में सारे जीव जंतु जो होते हैं वाटर बॉडीज वो समा जाते हैं, तो गोवा में क्या होता है समाई डांस। ये आपको मैंने एक ट्रिक बता दी याद करने की, तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हो। पिक्चर आप यहाँ पे देख सकते हो। लद्दाख से होता है जबरो डांस, ठीक है। लद्दाख का है जबरो डांस, जिसका पिक्चर आप यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है। अब महाराष्ट्र से आता है लेजिम डांस। लेजिम डांस परफॉर्म करने के लिए एक इक्विपमेंट यूज होता है, वो इक्विपमेंट आप यहाँ पे देख सकते हो। ये इक्विपमेंट यूज होता है, आप देख रहे हो यहाँ पे जो ये लड़कियां हैं ये इसी को लेकर के परफॉर्म कर रही हैं, इससे इसके थ्रू इसको परफॉर्म किया जाता है। तो इस इक्विपमेंट को लेजिम इक्विपमेंट भी बोलते हैं और ये महाराष्ट्र में इस डांस को परफॉर्म किया जाता है। महाराष्ट्र में और भी इंपॉर्टेंट डांसेस होते हैं, कौन से? लावनी। लावनी आई I know, मतलब I am sure आप सबको पता ही होगा लावनी। लावनी बहुत पॉपुलर है, इसके बहुत से परफॉर्मेंसेस हम लोगों ने रियलिटी शोज वगैरह भी जो आते हैं उसमें भी देखे हुए हैं। साथ ही साथ में ये इसी का होता है तमाशा।
ये दोनों जो है ना ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये आपसे जरूर पूछा जा सकता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कौन से? लावनी और तमाशा। चलो आगे चलते हैं। महाराष्ट्र से लेजिम, लावनी और तमाशा बिलोंग करता है। लेजिम भी इंपॉर्टेंट है, उसमें ये इक्विपमेंट यूज होता है, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। चलो आगे चलते हैं। कर्नाटका का ढोलू कुनीथा, अब देखो ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लिख देती हूँ मैं यहाँ पे, आपको याद रहेगा, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ढोलू कुनीथा को आप कैसे याद कर सकते हो भाई? ढोल बजता है इस तरीके से। ढोलू कुनीथा कहाँ बजता है? कर्नाटका में। इस तरीके से कोई भी ट्रिक लगा के इसको अच्छे से याद कर लो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। मिजोरम में परफॉर्म किया जाता है चीरो और बैम्बू डांस। देखो चीरो जो है ना उसको परफॉर्म करने के लिए बैम्बूज का यूज हो, होता है, इसलिए इस डांस को बैम्बू डांस भी बोला जाता है और चीरो डांस भी बोला जाता है। ये कहाँ परफॉर्म होता है? मिजोरम में। मणिपुर में ढोल पुंग चोलम ये परफॉर्म होता है, ठीक है। मणिपुर का एक क्लासिकल डांस भी है जिसका नाम है मणिपुरी, ठीक है। मणिपुरी मणिपुर में परफॉर्म किया जाता है। साथ ही साथ इसका फोक डांस कौन सा है? ढोल पुंग चोलम, ठीक है। तमिलनाडु में मईलट्टम परफॉर्म किया जाता है। इसमें आपको जो मोर के फेदर्स होते हैं ना वो लगा के इसको परफॉर्म किया जाता है। इसके कॉस्ट्यूम्स में मोर के फेदर लगते हैं। आपको बता दूं तमिलनाडु का एक क्लासिकल डांस भी है जिसका नाम है भरतनाट्यम, जो कि क्लासिकल डांस की लिस्ट में सबसे पुराना नाम है। मतलब सबसे पहले भरतनाट्यम को मान्यता प्राप्त हुई थी। लास्ट में किसको हुई थी? सत्तारिया को। सत्तारिया को कब हुई थी? आपकी 2000 में, ईयर 2000 में सत्तारिया को मान्यता प्राप्त हुई थी, ठीक है। सबसे पहले किसको हुई थी? भरतनाट्यम को, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। हाँ, तो हमारे जो फोक डांसेस है वो यहीं तक थे। आई होप आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। याद कर लो, मेमोराइज कर लो। फोक डांस बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम्स के लिए, ये पूछा ही गया है आज तक और आगे भी पूछा ही जाएगा। जो भी एग्जाम ओरिएंटेड डांसेस होते हैं उसके स्टेट्स होते हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं, इंपॉर्टेंट भी मैंने आपको मार्क करा दिए हैं, तो याद रखना, अपने को मेमोराइज करवा लो एकदम अच्छे से, ठीक है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब सब कर देना। Now this is me Navya signing off, मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then what, till then bye bye, take care.